हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो हम देखेंगे छत्तीसगढ़ का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि व्याख्या के साथ क्वेश्चन आंसर सेट हमने लगाए हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण संबंधी तिथि क्रम अठारह सौ इकसठ, दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को मध्य प्रांत यानी सेंट्रल प्रोविंस का गठन हुआ, जिसमें छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र शामिल था और इसकी राजधानी नागपुर को बनाई गई। छत्तीसगढ़ में रायपुर, बिलासपुर एवं संबलपुर जिले का गठन किया गया। अठारह सौ बयासी में मध्य प्रांत में पांच संभाग बनाए गए, जिसमें छत्तीसगढ़ एक स्वतंत्र संभाग बना और इसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया। इस संभाग के कमिश्नर चार्ल्स इलियट हुए। ध्यान रखिएगा, ये प्रथम कमिश्नर हुए। 1905 में बंगाल विभाजन के दौरान भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करते हुए संबलपुर को बंगाल प्रांत में तथा पांच रियासतें कोरिया, चांगमखार, सरगुजा, उदयपुर एवं जसपुर को छत्तीसगढ़ में शामिल किया गया और वर्तमान छत्तीसगढ़ राज्य का स्वरूप सामने आया। तो ध्यान रखिएगा, भाषाई आधार पर संबलपुर को बंगाल प्रांत में शामिल किया गया। पांच रियासतें कोरिया, चांगमखार, सरगुजा, उदयपुर एवं जसपुर को छत्तीसगढ़ में शामिल किया गया। तो यहाँ पर एक सवाल बनता है कि 1905 में संबलपुर किस प्रांत में सम्मिलित हुआ? ध्यान रखिएगा, आंसर होगा बंगाल प्रांत में। छत्तीसगढ़ का प्रथम मानचित्र 1905 में बनाया गया। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न जो है vyapam में पूछा जा चुका है। 1918 में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने छत्तीसगढ़ राज्य का एक स्पष्ट रेखाचित्र अपनी पांडुलिपि में खींचा, अतः इन्हें छत्तीसगढ़ का प्रथम स्वप्नदृष्टा व संकल्पनाकार कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। 1924 रायपुर जिला परिषद में पृथक छत्तीसगढ़ की मांग की गई। उन्नीस सौ उनचालीस में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में पृथक छत्तीसगढ़ की मांग रखी थी। ठाकुर प्यारेलाल ने पृथक छत्तीसगढ़ की मांग के लिए छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन किया। ध्यान रखिएगा, शोषण विरोधी मंच का गठन ठाकुर प्यारेलाल ने किया, जो कि छत्तीसगढ़ निर्माण हेतु प्रथम संगठन था। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के समय छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत व बरार, सेंट्रल प्रोविजन एंड बरार का हिस्सा था। ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस में छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत व बरार का हिस्सा था। 1955 रायपुर के विधायक ठाकुर रामकृष्ण सिंह ने मध्य प्रांत के विधानसभा में पृथक छत्तीसगढ़ की मांग रखी, जो प्रथम विधायकी प्रयास था। विधायकी प्रयास ठाकुर रामकृष्ण सिंह ने किया था। 1956 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश के गठन के साथ ही छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश में शामिल किया गया। चूँकि छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था, इसलिए छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश के साथ शामिल कर दिया गया। 1956 डॉक्टर खूबचंद बघेल ने राजनांदगांव में पृथक छत्तीसगढ़ की मांग हेतु छत्तीसगढ़ महासभा का गठन किया, जिसके महासचिव दशरथ चौबे थे। ध्यान रखिएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उन्नीस सौ सड़सठ डॉक्टर खूबचंद बघेल ने बैरिस्टर छेदीलाल की सहायता से राजनांदगांव में पृथक छत्तीसगढ़ हेतु छत्तीसगढ़ भातृ संघ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ब्रदरहुड एसोसिएशन का गठन किया, जिसके उपाध्यक्ष द्वारिका प्रसाद तिवारी थे। उन्नीस सौ छिहत्तर शंकर गुहा नियोगी ने पृथक छत्तीसगढ़ हेतु छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया। उन्नीस सौ तिरासी शंकर गुहा नियोगी द्वारा छत्तीसगढ़ समग्र मंच का गठन किया गया। उन्नीस सौ तिरासी में पवन दीवान द्वारा पृथक छत्तीसगढ़ पार्टी का गठन किया गया। उन्नीस सौ चौरानवे में तत्कालीन विधायक गोपाल परमार के द्वारा मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक छत्तीसगढ़ निर्माण संबंधी अशासकीय संकल्प प्रस्तुत किया गया, जो सर्वसम्मति से पारित हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक छत्तीसगढ़ निर्माण हेतु शासकीय संकल्प पारित किया गया। अब देखते हैं मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन अधिनियम 2000, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में CGPSC में पूछा गया था। तो लोकसभा में 25 जुलाई 2000 को विधेयक तात्कालिक गृह मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था। 31 जुलाई 2000 को विधेयक लोकसभा में पारित हुआ। राज्यसभा में 3 अगस्त 2000 को पेश किया गया। राज्यसभा में 3 अगस्त 2000 को पेश किया गया, 9 अगस्त 2000 को पारित हो गया। राष्ट्रपति का हस्ताक्षर 28 अगस्त 2000 को किया गया तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायणन के द्वारा। वर्ष 2000 में तीन राज्य निर्मित किए गए, जिसमें छत्तीसगढ़ 1 नवंबर 2000 को 26वां राज्य, उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को 27वां राज्य, झारखंड 15 नवंबर 2000 को 28वां राज्य। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग होकर नया राज्य बना तो मातृत्व जिला मध्य प्रदेश, उत्तराखंड का मातृत्व जिला उत्तर प्रदेश, झारखंड का मातृत्व जिला बिहार था। उसके बाद तेलंगाना 2 जून 2014 को उनतीसवां राज्य बना। दोस्तों Chhattisgarh 44 वर्षों बाद मध्य प्रदेश से पृथक होकर एक नया राज्य।
दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर सेट। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो में हमने टारगेट रखा है हंड्रेड लाइक्स का, तो इस टारगेट को जल्दी से आप लोग पूरा कर दीजिएगा। पहला प्रश्न दोस्तों, स्वतंत्र संभाग Chhattisgarh के प्रथम कमिश्नर कौन बने? ऑप्शन है Charles Adam, Charles C Elliot, Charles Elwin, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अठारह में मध्य प्रांत में पांच संभाग बनाए गए, जिसमें Chhattisgarh एक स्वतंत्र संभाग बना। इसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया और इसी रायपुर का प्रथम कमिश्नर चार्ल्स इलियट को बनाया गया, तो ऑप्शन दो सही होगा। दूसरा प्रश्न दोस्तों, मध्य प्रांत या सेंट्रल प्रोविंस का गठन कब हुआ? तीन नवंबर अठारह सौ इकसठ, चार नवंबर अठारह सौ पैंसठ, दो नवंबर अठारह सौ इकसठ और दो नवंबर अठारह सौ पैंसठ। तो दोस्तों दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को सेंट्रल प्रोविंस या मध्य प्रांत का गठन हुआ, जिसमें Chhattisgarh, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र शामिल था। इसकी राजधानी नागपुर को बनाई गई। Chhattisgarh में रायपुर, बिलासपुर एवं संबलपुर जिले का गठन किया गया, तो ऑप्शन दो सही। तीसरा प्रश्न दोस्तों, स्वतंत्र संभाग Chhattisgarh का मुख्यालय किसे बनाया गया? ऑप्शन है रतनपुर, दुर्ग, बिलासपुर और रायपुर। स्वतंत्र संभाग Chhattisgarh का मुख्यालय रायपुर को बनाया गया, तो ऑप्शन चार सही होगा और इसके कमिश्नर चार्ल्स सी इलियट थे। चौथा प्रश्न दोस्तों, Chhattisgarh का प्रथम स्वप्नदृष्टा किसे कहते हैं? ऑप्शन है पंडित वामाराव लाखे, पंडित रविशंकर शुक्ल, विनय कुमार पाठक और पंडित सुंदरलाल शर्मा। तो दोस्तों 1918 में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने Chhattisgarh राज्य का स्पष्ट मानचित्र अपनी पांडुलिपि में खींचा, अतः इन्हें Chhattisgarh का प्रथम स्वप्न दृष्टा व संकल्पनाकार कहा जाता है, तो ऑप्शन चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं पांचवा प्रश्न, Chhattisgarh की मांग का प्रथम विधायी प्रस्ताव कब रखा गया? ऑप्शन है अठारह सौ सड़सठ, उन्नीस सौ पैंसठ, अठारह सौ पचपन और उन्नीस सौ पचपन। तो दोस्तों रायपुर के विधायक ठाकुर रामकृष्ण सिंह ने मध्य प्रांत की विधानसभा में पृथक Chhattisgarh की मांग रखी, जो प्रथम विधायी प्रयास था, तो ऑप्शन चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं छठवां प्रश्न की ओर। कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में पृथक Chhattisgarh की मांग कब रखी गई?
उन्नीस सौ उनचालीस में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में पृथक छत्तीसगढ़ की मांग रखी, तो ऑप्शन चार सही होगा। सातवां प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ निर्माण हेतु प्रथम संगठन कौन सा था? छत्तीसगढ़ भातृ संघ मंच, छत्तीसगढ़ सेवा मंच, छत्तीसगढ़ विचार मंच और छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच। तो दोस्तों उन्नीस सौ छियालीस में ठाकुर प्यारेलाल ने छत्तीसगढ़ के मांग के लिए छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन किया, जो कि छत्तीसगढ़ निर्माण हेतु प्रथम संगठन था। तो ऑप्शन चार सही होगा। आठवां प्रश्न दोस्तों, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन कब हुआ? तो उन्नीस सौ छियालीस में ठाकुर प्यारेलाल सिंह द्वारा किया गया, तो ऑप्शन चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नौवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ का प्रथम मानचित्र कब बनाया गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ सात और उन्नीस सौ आठ। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम मानचित्र उन्नीस सौ पाँच में बनाया गया, तो ऑप्शन एक सही होगा। आगे बढ़ते हैं, दसवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किसने किया? ऑप्शन है ठाकुर प्यारेलाल सिंह, गोपाल परमार, शंकर गुहा नियोगी और लाल कृष्ण आडवाणी। इसका आंसर यदि आप लोगों को पता है तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में शंकर गुहा नियोगी ने पृथक छत्तीसगढ़ हेतु छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया, तो ऑप्शन तीन सही होगा, शंकर गुहा नियोगी। आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन कब किया गया? ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिरासी और उन्नीस सौ चौरासी। संग्राम मंच, तो दोस्तों उन्नीस सौ तिरासी में शंकर गुहा नियोगी द्वारा छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किया गया, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन। आगे बढ़ते हैं, बारहवां प्रश्न, मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक छत्तीसगढ़ हेतु किस विधायक द्वारा अशासकीय संकल्प प्रस्तुत किया गया? अशासकीय संकल्प ठाकुर प्यारेलाल सिंह, गोपाल परमार, शंकर गुहा नियोगी, लाल कृष्ण आडवाणी। तो दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे में तत्कालिक विधायक गोपाल परमार के द्वारा मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक छत्तीसगढ़ निर्माण संबंधी अशासकीय संकल्प प्रस्तुत किया, जो सर्वसम्मति से पारित हुआ, तो ऑप्शन तीन सही होगा। अशासकीय संकल्प का मतलब होता है कि ये जो विधायक थे वो विपक्ष के थे, सरकार के तरफ से नहीं थे, इसलिए अशासकीय संकल्प कहा गया, तो ऑप्शन तीन सही होगा।
आगे बढ़ते हैं तेरहवां प्रश्न, मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक Chhattisgarh निर्माण हेतु शासकीय संकल्प कब पारित हुआ? ऑप्शन देखते हैं उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ अंठानवे और 2000। तो दोस्तों उन्नीस सौ अंठानवे में मध्य प्रदेश विधानसभा में पृथक Chhattisgarh निर्माण हेतु शासकीय संकल्प पारित किया गया, तो ऑप्शन।
अगला प्रश्न दोस्तों, किस विधेयक द्वारा Chhattisgarh निर्माण किया गया? ऑप्शन एक है मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2001, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2002, बंगाल विभाजन अधिनियम 1905। दोस्तों यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी हाल ही में पीएससी में पूछा गया था। तो दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 के द्वारा Chhattisgarh का निर्माण किया गया था, तो ऑप्शन एक सही होगा। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक किनके समक्ष प्रस्तुत किया गया? ऑप्शन है श्री लाल कृष्ण आडवाणी, के आर नारायणन, प्रतिभा पाटिल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो दोस्तों यहाँ पर लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति के पास राज्य पुनर्गठन विधेयक पेश किया गया। तो ऑप्शन में देखें तो यहाँ पर के आर नारायणन राष्ट्रपति थे, तो इसलिए ऑप्शन दो सही होगा। सोलहवां प्रश्न दोस्तों, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में कब पारित हुआ? तो यहाँ पर लोकसभा में पारित पूछा गया है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, देखिएगा 25 जुलाई 2000, 26 जुलाई 2000, 30 जुलाई 2000 और 31 जुलाई 2000 को। तो यहाँ पर लोकसभा में पारित पूछा गया है। तो दोस्तों 25 जुलाई 2000 को लोकसभा में विधेयक प्रस्तुत की गई थी और पारित जो है 31 जुलाई 2000 को हुई, तो ऑप्शन चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सत्रहवां प्रश्न, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक राज्यसभा में कब प्रस्तुत हुआ? तो यहाँ पर राज्यसभा में कब प्रस्तुत हुआ पूछा गया है। ऑप्शन देखते हैं 3 अगस्त 2000, 4 अगस्त 2000, 5 अगस्त 2000 और 9 अगस्त 2000 को। तो 3 अगस्त 2000 को राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया और 9 अगस्त को पारित किया गया। तो यहाँ पर कब प्रस्तुत किया गया पूछा गया है, तो ऑप्शन एक सही होगा, 3 अगस्त 2000 को। आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक राज्यसभा में कब पारित हुआ? तो 3 अगस्त को तो पेश किया गया राज्यसभा में, तो 9 अगस्त को पारित हुआ, तो ऑप्शन दो सही होगा।
आगे बढ़ते हैं उन्नीसवां प्रश्न की ओर। Chhattisgarh मध्य प्रदेश से कब पृथक हुआ? ऑप्शन देखते हैं, 1 अक्टूबर 2000, 1 नवंबर 2000, 2 अक्टूबर 2000 और 2 नवंबर 2000। तो दोस्तों Chhattisgarh मध्य प्रदेश से 44 वर्षों बाद 1 नवंबर 2000 को पृथक हुआ, तो ऑप्शन 2 सही होगा। बीसवां प्रश्न दोस्तों, मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक में किस राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर किए? ऑप्शन है K R Narayanan, Pratibha Patil, doctor Rajendra Prasad और ऑप्शन 4 है प्रणब मुखर्जी। तो दोस्तों तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायणन ने मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक पर हस्ताक्षर किए, तो ऑप्शन 1 सही होगा। Chhattisgarh निर्माण के वर्ष में कितने अन्य राज्यों का निर्माण हुआ? 5, 1, 2 और 3। तो दोस्तों Chhattisgarh निर्माण के वर्ष में 2 अन्य राज्यों का निर्माण हुआ, तो ऑप्शन 3 सही होगा। इसमें Chhattisgarh 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से अलग होकर 26वां राज्य बना। उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग होकर 27वां राज्य बना। झारखंड 15 नवंबर को बिहार से अलग होकर 28वां राज्य बना। और आज का अंतिम प्रश्न दोस्तों, Chhattisgarh निर्माण के पश्चात कितने नंबर का राज्य बना? 23वां, 24वां, 25वां और 26वां। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन 4, 26वां। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, टारगेट है 100 लाइक्स का। तो दोस्तों आप सभी से निवेदन है 100 लाइक्स इस वीडियो में जरूर कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।